Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे IBPS Institute of Banking Personnel Selection की न्यू recruitment Notification के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में और इसके सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये Notification है ये IBPS Clerk 11 के लिए यहाँ पर इनवाइट की गई है, जिसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर इसकी Notification को रीड आउट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। और फ्रेंड्स, इस recruitment से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta dot com के लिंक पर, वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। बात करते हैं इसकी डिटेल Notification की। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये Notification है ये फ्रेंड्स क्लर्क पोस्ट के लिए है, जो कि वैकेंसीज हैं 2022-23 के लिए, और आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए जो शेड्यूल है आपके एग्जाम का अगस्त, सितंबर एंड अक्टूबर 2021 में आपका कंडक्ट किया जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर पार्टिसिपेटिंग बैंक दिए गए हैं, जो जो बैंक यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपके 12/7/2021 से स्टार्ट हो जाएंगे, 1/8/2021 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। डाउनलोड कर सकते हैं आप प्री एग्जाम ट्रेनिंग के कॉल लेटर को अगस्त 2021 से। प्री एग्जाम ट्रेनिंग 16/8/2021 के बाद कंडक्ट की जाएंगी। प्री एग्जाम अगस्त 2021 में आपके इसके जो कॉल लेटर है वो आएंगे। और यहाँ पर जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन है प्री का, ये आपके 28/8/2021, 29/8/2021 और 4/9/2021 को कंडक्ट किया जाएगा। रिजल्ट आपका सितंबर के लास्ट और अक्टूबर के स्टार्टिंग में प्री का जारी हो जाएगा और अक्टूबर में ही आप यहाँ पर जो लास्ट में आपका जो मेन एग्जाम के एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर सकते हैं। और 31/10/2021 को आपका मेन एग्जामिनेशन होने वाला है। और यहाँ पर जो आपका फाइनल प्रोविजनल अलॉटमेंट होगा वो आपका अप्रैल 2022 में होगा। ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर Eligibility Criteria की बात कर लेते हैं। तो इंडियन नेशनल कैंडिडेट एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। 20 से 28 साल आपका एज क्राइटेरिया रहेगा। 1/7/2021 को ये आपका काउंट होने वाला है। इसका मतलब आपका जो जन्म है वो 2/7/1993 से 1/7/2001 के बीच में होना चाहिए और एज आप अपनी 1/7/2021 को ही काउंट करेंगे। S C, S T, O B C candidate, P W D candidate, ex serviceman candidate, upper age में आपको छूट मिल जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स यहां पर बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। तो देखिए यहां पर डिग्री ग्रेजुएशन की किसी भी डिसिप्लिन में आपके पास है, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद है the candidate must possess valid marksheet या डिग्री सर्टिफिकेट that he या she is a graduate on the day he या she register and indicate the percentage of marks obtain in graduation while register online. मतलब जिस दिन भी आप इस फॉर्म को फिल करते हैं उस दिन आपका पास आउट होना जरूरी है। इसके बाद है कंप्यूटर लिटरेसी, तो operating and working knowledge of computer system mandatory है।
इसका मतलब फ्रेंड्स यहाँ पर आपके पास सर्टिफिकेट, डिप्लोमा या डिग्री है कंप्यूटर ऑपरेशन में, लैंग्वेज में, या आपने कंप्यूटर एज ए सब्जेक्ट पढ़ा है तो भी आप इसमें एप्लीकेबल होंगे। साथ में फ्रेंड्स प्रोफेंसी आपकी ऑफिशियल लैंग्वेज जो कि उस स्टेट या यूटी की है, जिसे लिखना, पढ़ना, बोलना आपको आना चाहिए, वो आपका यहाँ पर मैंडेटरी रहेगा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो फाइनल रिजल्ट है वो डिक्लेयर होना चाहिए एक आठ दो हज़ार इक्कीस तक। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर आना है, जिसमें आपको आपको डेफिनेशंस मिल जाएंगी पीएच कैंडिडेट की या फिर आपके एक्स सर्विसमैन की, जो कि आप यहाँ पर रीड आउट कर सकते हैं अगर आप इन कैटेगरीज में आते हैं उस कंडीशन में। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर गाइडलाइन दी गई है प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग की। अगर प्री एग्जाम ट्रेनिंग होती है तो आपका इन एरियाज में होगी, बाकी फ्रेंड्स कोविड की वजह से ये फ्रेंड्स रद्द भी हो सकती है। इसके बाद है ऑनलाइन एग्जामिनेशन। तो देखिए यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज का आपका टेस्ट होगा, 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स की और 20 मिनट आपको यहाँ पर समय मिलेगा। न्यूमेरिकल एबिलिटी के 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स के रहेंगे, 20 मिनट का समय आपको मिलेगा। रीजनिंग एबिलिटी के 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स के रहेंगे, 20 मिनट का आपको समय मिलेगा। मतलब ओवरऑल 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के रहेंगे और 60 मिनट मतलब एक घंटे की ड्यूरेशन का आपका यहाँ पर यह एग्जाम होने वाला है, जो कि प्री एग्जाम आपका रहेगा। प्री एग्जाम क्लियर करने के बाद आपको बुलाया जाएगा मेन एग्जामिनेशन के लिए। मेन एग्जामिनेशन चार सेक्शन में आपका यहाँ पर डिवाइड किया जाता है। जनरल या फाइनेंशियल अवेयरनेस 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स 35 मिनट का आपका ड्यूरेशन रहेगा। जनरल इंग्लिश के 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स 35 मिनट का समय रहेगा। Reasoning ability and computer aptitude 50 question 60 marks से 45 मिनट का आपको समय मिलेगा और क्वांट के 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स 45 मिनट का आपको समय मिलेगा। ओवरऑल 190 क्वेश्चन है। टोटल मार्क्स फ्रेंड्स यहाँ पर 200 रहेंगे और 160 मिनट का आपको समय मिलेगा। इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में आपको ये क्वेश्चन पेपर अवेलेबल होता है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको बताया गया है कि पेनल्टी फॉर रॉन्ग आंसर आपकी यहाँ पर वन फोर्थ की रहेगी, मतलब 0.25 मार्क्स आपके काट ली जाएंगे अगर आप गलत आंसर करते हैं उस कंडीशन में। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर जब इसको क्लियर कर लेंगे, इसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर प्रोविजनली जो आपका अलॉटमेंट है वो आपका यहाँ पर हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, साथ में आपको लिस्ट दी गई है डॉक्यूमेंट्स की जो कि आपको ज्वाइनिंग के समय देनी होगी। इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर आपके ओरिजिनल और सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज आपको सारी की सारी शो करनी होगी। साथ में एप्लीकेशन फॉर्म का भी प्रिंट आउट आपको अपने पास संभाल कर रखना होगा अगर ज्वाइनिंग के समय आपसे ये मांगा जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर बताया गया है कि आप जब एग्जाम सेंटर पर जाएंगे तो क्या-क्या गाइडलाइंस आपको फॉलो करनी है, क्या-क्या आपको आइटम्स वहां पर लेके जाने हैं, उसके बारे में आपको यहाँ पर बताया गया है। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर बताया गया है जो कि है कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो photograph, signature, left thumb impression आपको अपलोड करना है, हैंड रिटन डिक्लेरेशन आपको अपलोड करना है जिसकी आपके बारे में यहाँ पर बताया गया है, जो कि आप अपलोड करेंगे ऑनलाइन। फीस यहाँ पर S C, S T, P W D या एक्स सर्विसमैन के लिए एक सौ पचहत्तर रुपये रहेगी और इसके अलावा जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए फीस साढ़े आठ सौ रुपये रहेगी। फीस आप ऑनलाइन मोड में ही जमा करवाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो प्रोसीजर है वो आप चेक कर सकते हैं। Mode of payment only online रहेगा। आप debit card, credit card, net banking जैसे भी पेमेंट को जमा कराना चाहें आप पेमेंट को जमा करवा सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर जो इंस्ट्रक्शंस हैं, इन इंस्ट्रक्शंस को आप रीड आउट कर सकते हैं और ये इंस्ट्रक्शन को रीड आउट करने के बाद पेज नंबर 19 पर आपको मिलता है वैकेंसीज की डिटेल। यहाँ पर देखिए अंडमान एंड निकोबार की वैकेंसीज है, तो आपको यहाँ पर बैंक के अकॉर्डिंग यहाँ पर वैकेंसी दी गई है। आंध्र प्रदेश में आपको वैकेंसी दी गई है। अब एनआर का मतलब यहाँ पर है नॉट रिपोर्टिंग, मतलब इन्होंने अभी रिपोर्ट नहीं किया है और ये वैकेंसी जब रिपोर्ट करेंगे तो वैकेंसीज आपकी यहाँ पर बढ़ जाएंगी। बाकी जहाँ पर जीरो या एक लिखा है मतलब वहाँ पर उनकी वैकेंसी नहीं है। तो आपको स्टेट वाइज वैकेंसीज की जो लिस्ट है वो आपको यहाँ मिल जाती है। आप आसाम बैंक, बिहार, झारखंड, राजस्थान, मुंबई, महाराष्ट्र, आप जो भी यहाँ पर चेक करना चाहें, दिल्ली के अंदर आपकी कितनी कितनी वैकेंसीज हैं वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी प्रोसेस मैंने आपको यहाँ बताई है या फिर Notification है वो फ्रेंड्स ऑफिशियल जारी हो गया है और आपको स्टेट वाइज वैकेंसी यहाँ पर चेक करनी होगी। और यहाँ पर जो स्टेट से आप अप्लाई करते हैं उस स्टेट की लोकल लैंग्वेज लिखना, पढ़ना, बोलना आपको आना चाहिए, तभी आप एप्लीकेबल होंगे, एलिजिबल होंगे अप्लाई करने के लिए। तो वैकेंसीज आप यहाँ देख सकते हैं। वैकेंसीज अभी यहाँ पर इतनी नहीं निकाली गई हैं क्योंकि एनआर की जो संख्या है, मतलब not reporting की जो संख्या है वो यहाँ पर ज़्यादा है। पर जैसे ही यहाँ पर ये रिपोर्ट करेंगे उसके बाद आपके जो नंबर्स ऑफ पोस्ट है वो आपकी एक्स्ट्रा हो जाएंगी और उसके बाद आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। इसके बाद आपको दिया गया है एग्जाम सेंटर जो कि प्री एंड मेन एग्जाम के लिए है, तो आपके एग्जाम सेंटर्स कहां कहां कंडक्ट किए जाएंगे उसकी जानकारी देख सकते हैं। यहां पर आपकी जो signature, photo and left thumb impression या डिक्लेरेशन है उसके बारे में, आपका सेल्फ डिक्लेरेशन जो कि फ्रेंड्स आपको आपके सेंटर पर लेके जाना होगा, एग्जाम सेंटर पर, और उसके बाद आपके जो भी कास्ट सर्टिफिकेट्स हैं उनके परफॉर्माज आपको यहाँ पर दिए गए हैं जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने आपको यहाँ पर फुल प्रोसेस बता दी है। IBPS Clerk Recruitment 2021 का form आप यहाँ पर निकल चुका है। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last, thanks for watching.